दोस्तों नमस्कार। NCP के राष्ट्रीय अध्यक्ष Sharad Pawar ने विपक्षी भारतीय जनता पार्टी पर हमला बोलने की कोशिश की है। Sharad Pawar ने कहा है कि सत्ता आती है और जाती है, इसके लिए बेचैन होने की कोई ज़रूरत नहीं है। दरअसल दोस्तों, वो सोमवार को पुणे में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने नाम लिए बिना भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा कि कुछ लोग बेचैन हो गए हैं और मैं उन्हें दोष नहीं दूंगा। Sharad Pawar ने कहा कि साल 2019 के चुनाव से पहले वे लोग दोबारा से सत्ता में आने के दावे कर रहे थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा बेचैन दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग केवल धमकी। आपको पता होगा कि पिछले कई जो है दिनों से लगातार Maharashtra में राष्ट्रपति शासन इम्पोज करने की बात कही जा रही है, जिसे लेकर के NCP के जो प्रमुख हैं Sharad Pawar, वो ये कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति शासन लगाने की एक तरीके से धमकी दे रही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, इसका कोई भी परिणाम नहीं निकलना है। Sharad Pawar ने यह भी कहा कि यदि चुनाव की स्थिति बनती है तो कोल्हापुर उपचुनाव के नतीजों ने यह दिखा दिया है कि किस तरीके से परिणाम आने वाले हैं। Sharad Pawar ने बिजली संकट के साथ ही हनुमान चालीसा विवाद पर भी अपनी बात रखी। उन्होंने कहा कि हर व्यक्ति भावनाएं अपने धर्म से उनकी जुड़ी हुई होती हैं। उन्होंने कहा कि किसी और के घर के बाहर हनुमान चालीसा का पाठ किए जाने की बात स्वीकार नहीं की जा सकती। अपने धार्मिक कार्य अपने घर पर ही करें। यदि आप ये कार्य मेरे घर पर आकर करेंगे तो मेरे समर्थकों के साथ में झड़प हो तो उन्हें दोषी नहीं ठहराया जा सकता। यानी कि कहीं ना कहीं जो है Sharad Pawar सीधे तौर पर उन समर्थकों को एक तरीके से सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहा है जो झड़प का हिस्सा थे। Sharad Pawar ने कहा कि हाल के समय में व्यक्तिगत हमलों की घटनाएं बढ़ी हैं। Sharad Pawar ने कहा कि Maharashtra की सियासत में लंबे समय से सक्रिय हूं। मेरे और बाला साहेब ठाकरे के बीच में काफ़ी सियासी मतभेद रहे हैं, लेकिन हमने कभी एक दूसरे के लिए निचले स्तर के शब्दों का उपयोग नहीं किया है। तो Sharad Pawar आज जिन पॉलिटिकल पार्टी के साथ में सत्ता पर काबिज है, मैं shivsena की बात कर रहा हूं, और उनके जो कुछ नेता हैं वो किस तरीके के स्टेटमेंट देते हैं, किस तरीके की असंसदीय भाषा का इस्तेमाल करते हैं, मुझे लगता है उससे वो अच्छी तरीके से वाकिफ़ होंगे। लेकिन अभी सत्ता की लालसा में गठबंधन है तो फिर उनके खिलाफ में कैसे कुछ बोल सकते हैं। तो राष्ट्रपति शासन को लेकर के NCP के प्रमुख Sharad Pawar ने जो है कहा है कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ धमकी दे रही है, वो यहाँ पर जो है राष्ट्रपति शासन इम्पोज नहीं कर पाएंगे, इसके कोई भी परिणाम आने वाले नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ धमकी भर है। बहरहाल जो Sharad Pawar ने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा है और प्रेसिडेंट रूल इम्पोज करने की बात को सिर्फ और सिर्फ धत्ता करार दे दिया है, इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया अपडेट लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।